थानेदार साहब मंत्री जी की चरण वंदना कर रहे हैं, आशीर्वाद ले रहे हैं, लेकिन थानेदार साहब का मंत्री से आशीर्वाद लेने का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। मंत्री विजय शाह से जब हमने बात की तो उन्होंने थानेदार द्वारा पैर छूने के मामले पर कुछ नहीं बोला, लेकिन किसानों की बर्बाद हुए फसलों का मुआवजा देने का वादा जरूर कर गए।
जंगली हाथियों के द्वारा जो उनकी फसल को नष्ट किया गया है, हम वापस अभी फसल नहीं उगा सकते, लेकिन हाँ उनके आंसू जरूर पहुंच सकते हैं। अधिकतम जो भी मुआवजा होगा वो हम देने का प्रयास करेंगे। केवल मुआवजा ही नहीं, क्योंकि लगातार ये देखने में आया है कि तीन और से ये खेत हमारा बनग्राम नेशनल पार्क से जुड़ा हुआ है और बार बार अभी तो केवल फसल अभी तैयार नहीं हुई है, जब ये फसल तैयार होगी, इसकी जब खुशबू आएगी तो फिर हाथी आएंगे, आएंगे कि नहीं आएंगे? तो इसकी परमानेंट समस्या हल करने के लिए हम हाथियों का यहाँ आना बंद हो, इसके लिए चाहे इलेक्ट्रॉनिक बाड़ लगाना पड़े या हाथियों को शिफ्ट करने की योजना बनाना पड़े, या फिर यहाँ जो रहने वाले हमारे बनग्राम के वासी हैं इनको कहीं दूर ले जा करके इनको सम्मानजनक जमीन और सम्मानजनक पैसा देकर के शिफ्ट करने की योजना हो, इनसे अनुमति लेके इनकी सहमति से हम बैठ के बनाने का प्रयास करेंगे।
दरअसल वन मंत्री विजय शाह कटनी के बगदरा गांव में हाथियों द्वारा बर्बाद हुई फसलों का जायजा लेने पहुंचे थे, लेकिन जैसे ही मंत्री जी अपनी गाड़ी से बाहर निकले, थानेदार साहब वहां पहुंच गए और आशीर्वाद लेने के लिए उनके पैर छू लिए। लेकिन वहां खड़े किसी शख्स ने उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। आपको बता दें कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व से सटे कटनी की सीमा पर स्थित गांव में हाथियों ने काफी फसलों को बर्बाद कर दिया है, जिसकी सूचना पर वन मंत्री विजय शाह यहां पहुंचे थे। उनके साथ विधायक संजय पाठक भी मौजूद रहे। कटनी से अमर ताम्रकार की रिपोर्ट।